नमस्कार भक्त जनों आईए अब हम श्रमण करते हैं मंगलवार व्रत की विधी एवं कथा सर्व सुख रक्त विकार राज सम्मान तथा पुत्र की प्राप्ति के लिए मंगलवार का व्रत उत्तम है इस व्रत में ग्यहूं और गुड का ही भोजन करना चाहिए भोजन दिन रात में से एक ही बार ग्रहन करना ठीक है व्रत 21 सप्ताह तक करें मंगलवार के व्रत से मनिश्य के समस्त दोश नश्ठ होते हैं व्रत के पूजन के समय लाल पुश्पो को चढ़ाए और लाल वस्त्र धारन करें अंत में हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए तथा मंगलवार की कथा सुननी चाहिए मंगलवार व्रत का था एक प्रहमन दमपत्ती के कोई संतान न हुई थी जिसके कारण पती पत्नी दुखी थे वह ब्रहमन हनुमान जी की पूजा हे तू वन में चला गया वह पूजा के साथ महावीर जी से एक पुत्र की कामना प्रकट किया करता था घर पर उसकी पत्नी मंगलवार व्रत पुत्र की प्राप्ती के लिए किया करती थी मंगल के दिन व्रत के अंत भोजन बना कर हनुमान जी को भोग लगाने के बाद स्वयम भोजन ग्रहन करती थी एक पार कोई व्रत आ गया जिसके कारण ब्राहमनी भोजन ना बना सकी अगले मन में ऐसा प्रण करके सो गई कि अब अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगा कर अन ग्रहन करोंगी। वह भूग की प्यासी छे दिन तक पड़ी रही। मंगलवार के दिन तो उसे मूर्चा आ गई। तब हनुमान जी उसकी लगन और निष्ठा को देखकर प्रसन हो गए। उन्होंने उसे दर्शन दिये और कहा। मैं तुमसे अती प्रसन हूँ, मैं तुझको एक सुन्दर बालग देता हूँ, जो तेरी बहुत सेवा करेगा। हनुमान जी मंगलवार को बाल रूप में उसको दर्शन देकर अंतर ध्यान हो गए। सुन्दर बालग पाकर ब्राह्मणी अती प्रसन हुई। ब्राह्मणी ने बालग का नाम मंगल रखा। कोच समय पस्षाद ब्राह्मण वन से लोट कर आया। प्रसन्चित सुन्दर बालग घर में क्रीडा करते देखकर वहब्राह्मण पत्नी से बोला। यह बालग कौन है। पत्नी ने कहा। मंगलवार के व्रत से प्रसन होकर हनुमान जी ने दर्शन दिये और मुझे यह बालग दिया है। पत्नी की बात छल से भरी जानकर उसने सोचा। यह कुल्टा व्या विचारणी अपनी कलुषता छुपाने के लिए बात बना रही है। एक दिन उसका पती कुए पर पानी भरने चला। तो पत्नी ने कहा कि मंगल को भी साथ ले जाओ। वह मंगल को साथ ले चला। और उसको कुए में डाल कर वापिस पानी भर कर घर आया। तो पत्नी ने पूछा कि मंगल कहा है। तभी मंगल मुस्कुराता हुआ घर आ गया उसको देख ब्राह्मन आश्चर चकित रह गया रात्री में उसके स्वपन में हनुमान जी ने कहा यह बालक मैंने दिया है तुम पत्नी को कुल्टा क्यूं कहते हो पती यह जानकर हर्शित हुआ फिर पती पत्नी मंगल का व्रत्रक अपना जीवन आनंद पूर्वक व्यतीत करने लगे जो मनिश्य मंगलवार व्रत कथा को पढ़ता यह सुनता है और नियम से व्रत रखता है उसको हनुमान जी की कृपा से सबकष्ट दूर हो सर्वसुख प्राप्त होता है आरती कीजे हनुमान ललागी दुष्ट दलन रगुनाज कलागी आरती कीजे हनुमान ललागी दुष्ट दलन रगुनाज कलागी आरती कीजे हनुमान ललागी जाके बल से गिर्वर कापे रोग दोश जाके निकट न जाके अंजने पूत्र महावल दाई संतन के रगु सदा सहाई आरती कीजे हनुमान ललागी देवी नारगुनाथ पठाए लंका जारी सियासु दिलाए लंका जारी सियासु दिलाए लंका सो फोट समूत्र सिखाई जाच तवन सुत्वार न लाए आरती कीजे हनुमान ललागी लंका जारी असुर संकारे लंका जारी असुर संकारे सियारामजी के एकाज सवारे सियारामजी के एकाज सवारे नश्मन मूँचित खड़े सकारे लाए सजीवन प्राण उबारे आरती कीजे हनुमान ललागी पैखी पताल तोरी जम कारे अगिरावन की भुजा उखारे अगिरावन की भुजा उखारे भाई भुजा सुर्दर मारे राजिने भुजा संते जन तारे आरती कीजे हनुमान ललागी सुर्दर मुनी आरती उतारे जय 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 हनुमान उचारे जय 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 हनुमान उचारे अचन थार का फूर लचाई आरती करते अंज नाम आई आरती कीजे हनुमान ललागी जो हनुमान जी की आरती गावे बसी बे उन्ठी परमपद पावे बसी बे उन्ठी परमपद खावे आरती कीजे हनुमान ललागी दुष्ट दलन रगुनाथ कलागी आरती कीजे हनुमान ललागी दुष्ट दलन रगुनाथ कलागी आरे पी कीजे हनुमान ललागी दुष्ट दलन रगुना ते कलागी आरे पी कीजे हनुमान ललागी